नाजरीन आज हम आपको बताएंगे वाकाए कर्बला के बारे में अगर आप इसी तरह की इसलामिक मालूमाती वीडियोज देखना चाहते हो तो हमारे न्यू चैनल दीन फहमी को सब्सक्राइब जरूर करना चलिए शुरू करते हैं दोस्तो आईए जाते हैं कि क्यों और कैसे हुए इमाम हुसेन शहीद ये वाक्या है पांसो सब्सक्राइब का जब अरब की सरजमी पर दरिंदगी अपने उरूच पर थी तब अल्लाह ने अपने आखरी नभी को भेजा आपने अरब की समी को दरिंदगी से नेजात दिलाया और आपने लोगों को अल्लाह का पैगाम सुनाते हुए दिन इसलाम की दावत दी दिन इसलाम सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं आया बलकि ये सभी इंसानों के लिए आया है क्योंकि बुनियादी रूप से दीन में अच्छी बातों का जिक्र किया गया है और बुरे कामों से रोकने और बचने के तरीके बताए गये है तो इस तरह ये दीन तमाम इंसानों के लिए सबसे बहतर और अल्लह का पसंदीदा दीन है जब दीन इसलाम को हजरत महम्मद अल्याओ आल्याओ वसल्म ने फैलाना शुरू किया तब अरब के लगबग सभी कबीलों ने महम्मद प्रॉफित की बात मान कर अल्लह का दीन कुबूल कर लिया नभी महम्मद के साथ मिले कबीलों की तैदाद देखकर उस समय नभी महम्मद के दुष्ष्मन भी आपके साथ आ मिले लेकिन वो नभी महम्मद से दुष्मदी अपने दिलों में रखे हुए थे नभी महामद अलाहिवा आड़ जून 632 इस्वी को विसाल कर गए यानि इस फानी दुनिया से कूच कर गए उनके जाने के बाद ये दुश्मन दिरे दिरे हावी होने लगे पहले इन दुश्मनों ने महामद अलाहिवा आलहिवसलम की बेटी हजरत फातिमा सलाम अलाहिवा आलहिवसलम की बेटी हजरत फातिमा सलाम अलाहिवसलम की बेटी हजरत फातिमा सलाम अलाहिवसलम की बेटी हजरत फातिमा सलाम अलाहिवसलम की बेटी हजरत फातिमा सलाम अला को छोड़ गयी फीर कई सालों बाद दुश्मनों ने मस्जिद में नमाज पढ़ते समयं नभी मुहम्मद के दामाद हजरत अली लुह स्ल्हां के सर पर तलवार मार कर उन्हें शहीद कर दिया, उसके बाद दुश्मनों नभी मुहम्मत के बड़े नमा से इमाम हसन अलाहिका दुश्मन मुहम्मद ﷺ के पूरे परिवार को खत्म करना चाहते थे। इसलिए उनके बाद इमाम हुसैन ﷺ जो कि मुहम्मद नभी के छोटे नवासे हैं उन पर दुश्मन दबाव बनाने लगे। कि वो समय के जबरन बने खलीफा यजीद की बयत कर ले। और इसका हर हुखम माने सात में यजीद जो कहें उसे इसलाम में शामिल कर दे। और जो वो इसलाम से हटाने को कहें वो इसलाम से हटा दे। यानि मुहम्मद ﷺ के दिने इसलाम को बदल दे। इमाम हुसाइन पर दबाव इसलिए था क्योंकि वो अपने नाना के चहीते नवासे थे महामद सलिल्ला अलही वालही वसल्म ने खुद कहा है हुसाइन मुझ से है और मैं हुसाइन से यजीद यहाँ चाहता था कि हुसाइन उसके साथ हो जाए और यजीद की बयत कर ले यानी यजीद की हर बात माने यजीद लानती यहाँ जानता था अगर हुसाइन उसके साथ आ गए तो सारा इसलाम उसकी मुठी में होंगा और फिर वो जो चाहे अपनी मर्जी से दीन इसलाम में बिगार पैदा करता हूँ लेकिन दबाव के बाद इमाम हुसाइन लाहिससलाम ने यजीद की किसी भी बात को मानने से इंकार कर दिया तो यजीद ने इमाम हुसाइन लाहिससलाम को कतल करने की योजना बनाई फिर इमाम हुसाइन मदीने में अपना घर छोड़ते हुए मक्का पहुँचे जहां उनका हज करने का इरादा था लेकिन इमाम को पता चला कि दुश्मन हाजियों के भेस में आपको कतल करने वहां भी पहुत चुके है तो इमाम हुसैन अलाहिससलाम ये नहीं चाहते थे कि काबे के हरम में उनका खून बहाए तो उन्होंने हज को उम्रह से तबदील करके मक्का छोड़ दिया और कूफे की तरफ चल दिये रास्ते में हुर जो दुश्मन के फौज की सरदारी कर रहा था इसने इमाम को घेर कर करबला ले आया इमाम ने उस वक्त हुर से कहा मेरा रास्ता छोड़ दू मैं न मदीने में ठहर रहा हूँ और न मक्का में दुश्मनों की फौज ने इमाम को घेरा था उस समय दुश्मन की फौज बहुत प्यासी थी इमाम ने दुश्मन की फौज को पानी पिलवाया और ये देख दुश्मन फौज के सिपाही हजरत हुर का दिल मचलने लगा बिलाखिर हजरत हुर दुश्मन फौज को छोड़ कर इमाम के साथ हो गए और उनसे मौफी की दर्खवास्त की इमाम हुसेन ने कर्बला में जिस जमी पर अपने खेमें लगाए उस जमी को पहले इमाम ने खरीदा फिर अपने खेमें लगाए वहाँ यजीद अपने सिपाहियों के जलिए लगादार इमाम पर दबाव लगाता गया कि हुसेन यजीद की बयत कर ले जब इमाम हुसैन अलाहिससलाम ने यजीद की बात नहीं मानी तो दुश्मनों ने नहर पर फौज का पहरा लगा दिया और हुसैन और उनके घर वालों पर पानी बंद करवा दिया तीन दिन गुजर जाने के बाद जब इमाम के खेमों के बच्चे प्यास से तडपने लगे तो इमाम ने यजीदी फौद से पानी मांगा तो दुश्मनों ने पानी देने से इंकार कर दिया दुश्मनों ने सोचा हुसैन प्यास से तूट जाएंगे और यजीद की सारी शर् आश्याम ने दुश्मनों से एक रात की महलत मागी और उस पूरी रात इमाम हुसैन अलाहिस्लाम और उनके तमाम घर वाले अल्लाह की अबादत करते रहे और दौा मांगते रहे कि मेरे परिवार, मेरे मित्र चाहे शहीद हो जाए लेकिन अल्लाह का दीन इसलाम जो उनके नाना हजरत मुहम्मद अलेकर आये थे वो बचा रहे बिलाखिर 10 अक्तोबर 680 इस्वी को यजीदियों ने सुबह नमाज के दौरान ही नमाजियों पर तीरों की बारिश शुरू कर दी और जंग छेर दी जंग कहना तो दोस्तो ठीक नहीं होंगा क्योंके एक तरफ लाखों की फाउज थी और एक तरफ चंद परिवार वैसे इमाम हुसैन अलाहिस सलाम के साथ केवल 75-80 मर्द थे जिन में 6 महीने से लेकर 13 साल के बच्चे शामिल थे इसलाम की बुनियाद बचाने में कर्बला में 72 लोग शहीद हो गए जिसमें दुश्मनों ने 6 महीने के बच्चे जनाब अली असगर के गले पर तीन नोक वालत तीर मारा 13 साल के कमसिन जवा हजरत कासिन को जिन्दा रहते घुडों की टापों से कुचल डाला 7 से 8 साल के बच्चे आउन मुहम्मद के सर पर तलवार से वार करके उन्हें शहीद कर दिया 18 साल के जवान जनाब अली अकबर के दिल में नैजा मारा 32 साल के हजरत अबास जो इमाम के भाई थे उनके दोनों हादों को कलम कर दिया ओर इमाम हसेन की शहादत के बाद दुश्मनों ने इमाम के अखे में भी जला दिये परिवार की औरतों बीमार मर्दो बच्चों को कैड़ी बना दिया और इनहें कράबला से कुफा और कुफेश शाम कैड़ी बना कर घुमाया गया और इसी तरह शाम के कैद खाने में इमाम की चहती बेटी सकीना सकीना बिनतुलहुसैन घर वापस जाने की उमीद से दम तोड़ देती है दोस्तो जो लोग महर्रम में मजलिसों मातम करते है वो लोग इमाम हुसैन की अजीम कुर्बानी को याद करके दोर हाजिर के यजीद से एहतिजाज करते हुए कहते है कतल हुसैन असल में मरगे यजीद है इसलाम जिन्दा होता है हर कर्बला के बाद तो दोस्तो ये था हमारा वीडियो जिसमें हमने मुखतसर बताया कैसे हुए थे कर्बला में इमाम हुसेंद शहीद अगर आपका कर्बला से मुतालिक कोई सवाल हो तो जरूर कॉमेंट्स में पूछिए हम आपको इसका जवाब देंगे दोस्तो अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक के अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें ताकि वो भी कर्बला और इमाम हुसेंद अलाहिससलाम की शहादत के बारे में जान सके और साथ में सबस्क्राइब कीजिए हमारे दीन फहमी और जेटेक चैनल को ताकि आप देख पाएंगे हमारे सारे वीडियो लगातार अगर आपको हमारी ये मुफतसर सी महनत अच्छी लगी हो कॉमेंट्स में इतना लिख दो लबाई या खुसेंद अगर खुसेंद